बट ये एक प्रॉपर sportsbike है। नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे आप लोग? आज इस video में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ best sports bike under 4 lakhs. Sports bikes किसको नहीं पसंद है? ये बाइक्स दिखने में तो मस्त लगती है, बोले तो वाओ, और उतना ही नहीं इनके इंजन की परफॉर्मेंस भी टॉप लेवल की होती है, साथ में फीचर्स भी काफ़ी सही होते हैं। इन द लास्ट सब यंगस्टर्स का ड्रीम होती है ये बाइक्स, इसीलिए ये video में मैंने ऐसी 10 best sports bikes को इंक्लूड किया है जो 4 लाख के बजट में आ जाती है। हर video की तरह ये video में भी मैंने सब बाइक्स का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस और रियल वर्ल्ड माइलेज भी शेयर किया है, जिससे आप लोगों की थोड़ी एक्स्ट्रा हेल्प हो जाएगी। video start करने से पहले एक छोटा सा क्वेश्चन कि सब बाइक्स में से आप लोगों को कौन सी bike पसंद आई, ये मुझे नीचे comment करके बताना। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेट नहीं करते एंड start करते अपना video. तो 10वें नंबर पे है बजाज पल्सर RS 200। ये bike तो पहले से ही यंगस्टर्स में पॉपुलर है और sports bikes की लिस्ट हो और उसमें RS 200 ना हो ऐसा भी हो सकता है भला। यस, RS 200 थोड़ी सी ओल्ड है in terms of design and features, but hope so कि जल्दी ही बजाज इसके अपडेटेड मॉडल को लॉन्च करे। इसकी सीटिंग पोजीशन कंफर्टेबल है और इंजन का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, प्लस कम बजट में आ जाती है और इसको मेंटेन करना भी इजी है। इसमें एक ही मॉडल है जिसका ऑन रोड प्राइस रेंज है टू लैक्स एंड थ्री थाउजेंड से लेके टू लैक्स एंड फाइव थाउजेंड के बीच में। मेरे यहाँ पे RS 200 में 199.5 सीसी का लिक्विड कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 24.5 bhp का and 18.7 newton metre torque generate करता है। bike के अंदर 6 गियर्स है और माइलेज आप लोगों को 33 से लेके 36 kmpl के बीच में मिल जाएगा। इसका इंजन रिफाइन है। और अभी बात करते हैं नेक्स्ट bike का, तो नंबर 9 पे है बजाज पल्सर F250। बजाज की एक और पल्सर, बट ये फ्रेशली लॉन्च सीरीज है, दिखने में काफ़ी अच्छी लगती है और इसमें कुछ लेटेस्ट फीचर्स भी आप लोगों को मिल जाएंगे। इसका इंजन रिफाइंड है और पावर भी अच्छा जनरेट करता है। सेफ्टी के लिए आप लोगों को इसके अंदर ड्यूअल चैनल ABS का ऑप्शन भी मिल जाएगा। इसमें अभी के लिए दो मॉडल्स है जिनका प्राइस रेंज है वन लाख एंड सेवेंटी थाउजेंड से लेके one lakh and eighty three thousand के बीच में। F250 में ऑल न्यू 249 सीसी का ऑयल कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 24.1 bhp का and 21.5 newton metre torque generate करता है। bike के अंदर 5 गियर्स है। ये इसकी नेगेटिव साइड में है कि इसके अंदर 6 गियर्स होते हैं तो काफ़ी अच्छा होता, but it is what it is. और माइलेज आप लोगों को 35 से लेके 38 kmpl के बीच में मिल जाएगा। सीटिंग कंफर्ट ओके है और टॉप रेंज में आप लोगों को वाइब्रेशन इसके अंदर मिलेंगे। तो चलिए नेक्स्ट bike का बात करते हैं। तो नंबर 8 पे है KTM RC 125। KTM की सबसे छोटे इंजन वाली bike RC 125।
बट इसको कम मत समझना क्योंकि इंजन परफॉर्मेंस एंड पिकअप के मामले में बेस्ट है ये bike. सिटिंग कंफर्ट बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव है और न्यू मॉडल में छोटे से छोटे इंप्रूवमेंट KTM ने किए हैं। न्यू इंजन और भी ज़्यादा रिफाइन हो गया है और टॉप एंड का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। लाइक इसमें 124.7 सीसी का लिक्विड कूल इंजन है, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 14.34 bhp का and 12 newton metre torque generate करता है। bike के अंदर छह गियर्स है, हैंडलिंग बहुत ही अच्छी है और ब्रेकिंग भी काफ़ी अच्छी है ये bike की। सीट थोड़ी सी ऊपर है और थोड़ी सी ओवर प्राइस ही है ये bike, बट स्टिल ये bike एक प्रीमियम sportsbike है तो लोग इसको इसके माइलेज के वजह से लेते हैं। लाइक इसका माइलेज आप लोगों को 38 से लेके 40 kmpl तक मिल जाएगा। इसमें एक ही मॉडल है जिसका प्राइस रेंज है टू लैक्स एंड नाइनटीन थाउजेंड से लेके टू लैक्स एंड ट्वेंटी थाउजेंड के बीच में। तो चलिए नेक्स्ट bike का बात करते हैं तो नंबर सात पे है यामाहा R one five version four. ये भी अभी के टाइम पे एक पॉपुलर bike है, खास करके यंगस्टर्स में, और क्यों नहीं, क्योंकि दिखने में काफ़ी अच्छी लगती है, इंजन का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, लो रेंज में, मिड रेंज में एंड टॉप एंड में भी, और माइलेज काफ़ी अच्छा डिलीवर करती है। यस, सिटिंग पोजीशन एग्रेसिव है जिससे आप लोगों को इसके यूज टू होना पड़ेगा। इंजन में एक तरीके से जीरो वाइब्रेशंस है। इसमें अभी के लिए टोटल छह मॉडल्स है जिनका प्राइस रेंज है टू लैक्स एंड फोर्टीन थाउजेंड से लेके टू लैक्स एंड थर्टी थाउजेंड के बीच में। कुछ अच्छे फीचर्स है इसके अंदर, like traction control and quick shifter आप लोगों को इसके अंदर मिल जाएंगे। और इसमें 155 सीसी का लिक्विड कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 18.1 bhp का and 14.2 newton metre torque generate करता है। bike के अंदर छह गियर्स है और माइलेज आप लोगों को 45 से लेके 50 kmpl के बीच में मिल जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट bike का बात करते हैं तो नंबर छह पे है सुजुकी जिक्सर SF two fifty. ये bike दिखने में मस्त लगती है और इसको मैं आर वन फाइव के जगह पे कंसीडर करूंगा क्योंकि ऑलमोस्ट सेम प्राइस रेंज में आप लोगों को एक 250 सीसी का इंजन मिल जाएगा। सिटिंग पोजीशन बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है और सबसे बड़ी एलईडी हेडलाइट आप लोगों को इसके अंदर मिल जाएगी। इसमें तीन मॉडल्स है जिनका ऑन रोड प्राइस रेंज है two lakhs and twenty nine thousand से लेके two lakhs and thirty two thousand के बीच में। इंजन का performance mid and high range में अच्छा है और इसमें 249 सीसी का ऑयल कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 26.13 bhp का and 22.2 newton metre torque generate करता है। bike के अंदर छह गियर्स है और माइलेज आप लोगों को 33 से लेके 36 kmpl के बीच में मिल जाएगा। टॉप मॉडल में आप लोगों को ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिल जाएगी। तो चलिए अभी नेक्स्ट bike का बात करते हैं तो नंबर पाँच पे है KTM RC two hundred। ये bike मिड रेंज में है और बहुत ही सही ऑप्शन है क्योंकि इसमें तीनों चीज़ों का मीन्स की लो, मिड और टॉप एंड परफॉर्मेंस का मजा ले सकते हो। इंजन को छोड़ के बाकी सब चीज़ें आप लोगों को आर सी वन जैसी ही सेम मिलेगी। इवन सिटिंग पोजीशन भी बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव है और सीट हाइट इसकी ऊपर है। इसमें अभी के लिए एक ही स्टैंडर्ड मॉडल है जिसका ऑन रोड प्राइस रेंज है two lakhs and fifty two thousand से लेके two lakhs and fifty five thousand के बीच में। Still it's a premium sports bike और इसमें 199.5 सीसी का लिक्विड कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 24.6 bhp का एंड 19.2 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। bike के अंदर छह गियर्स है और माइलेज आप लोगों को 33 से लेके 35 kmpl के बीच में मिल जाएगा। इसका पावर टू वेट रेशियो भी सही है। तो चलिए नेक्स्ट bike का बात करते हैं। तो नंबर चार पे है BMW G310 RR। अगर आपको एक प्रीमियम bike चाहिए जो कि प्रीमियम टैग मींस की BMW की बैजिंग के साथ आती हो तो BMW G310 RR अच्छा चॉइस है। BMW की बाइक्स तो ऑलवेज अट्रैक्शन का कारण होती है। इसमें अभी के लिए दो मॉडल्स है जिनका ऑन रोड प्राइस रेंज है three lakhs and forty five thousand से लेके थ्री लैक्स एंड एटी थाउजेंड के बीच में। स्टाइलिंग काफ़ी अच्छी है ये bike की और फिट एंड फिनिश भी काफ़ी अच्छी है और इसके इंजन का पावर कंट्रोल किया जा सकता है आराम से। इसमें 312.12 सीसी का लिक्विड कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 33.5 bhp का एंड 27.3 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। bike के अंदर छह गियर्स है और माइलेज आप लोगों को 28 से लेके 30 kmpl के बीच में मिल जाएगा। सीट हाइट थोड़ी सी ऊपर है और सिटिंग पोजीशन भी एग्रेसिव है। तो चलिए अभी नेक्स्ट bike का बात करते हैं। तो नंबर तीन पे है TVS Apache RR 310। BMW के सेम इंजन के साथ ये bike TVS की sports bike है और इसको मैं ज़्यादा कंसिडर करूंगा क्योंकि इसका प्राइस भी कम है और सर्विस कॉस्ट भी कम है। बाकी इंजन का परफॉर्मेंस तो आप लोगों को सेम ही मिलेगा। लाइक इसके अंदर 312.2 सीसी का लिक्विड कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 33.5 bhp का एंड 27.3 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। bike के अंदर छह गियर्स है और माइलेज आप लोगों को 28 से लेकर 30 kmpl के बीच में मिल जाएगा। इसकी हैंडलिंग काफ़ी सही है और सिटिंग पोजीशन भी कंफर्टेबल है। इसका प्राइस रेंज है थ्री लैक्स एंड थर्टीन थाउजेंड से लेके थ्री लैक्स एंड फिफ्टीन थाउजेंड के बीच में। यस, सीट हाइट थोड़ी सी ऊपर है और ब्रेकिंग अगर थोड़ी सी बेटर होती तो काफ़ी अच्छा होता। तो चलिए नेक्स्ट bike का बात करते हैं। तो नंबर दो पे है KTM RC 390। अगर आप लोगों को बीस्ट bike चाहिए तो आप लोग आर सी थ्री नाइन्टी के लिए जा सकते हो। एक्सेलरेशन में सबसे क्विक है और ये bike का परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा है, बट सिटी ट्रैफिक में लो एंड में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। इसमें अभी के लिए दो मॉडल्स है जिनका प्राइस रेंज है three lakhs and seventy five thousand से लेके three lakhs and eighty two thousand के बीच में। सीट हाइट ऊपर है और सीटिंग पोजीशन बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव है, बट सीटिंग कंफर्ट काफ़ी अच्छा है। इसमें 373.27 सीसी का लिक्विड कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 42.9 bhp का एंड 37 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। bike के अंदर छह गियर्स है और माइलेज आप लोगों को 22 से लेकर 24 kmpl के बीच में मिल जाएगा।
हैंडलिंग मस्त है बट ट्रैफिक में हीटिंग के इश्यूज अभी भी ये bike के अंदर है। तो चलिए नेक्स्ट bike का बात करते हैं। तो फाइनली नंबर एक पे है कावासाकी निंजा 300। निंजा सीरीज के बहुत से फैन है और ये निंजा सीरीज की एंट्री लेवल bike है अभी के लिए इंडिया में। यस, इसका प्राइस फोर लाख के बजट को क्रॉस करता है। लाइक इसका latest on road price range है four lakhs and twenty five thousand से लेके four lakhs and thirty two thousand के बीच में। बट ये एक प्रॉपर sportsbike है, इसकी राइडिंग डायनामिक्स टॉप लेवल की है, क्लच तो बिल्कुल से फील ही नहीं होता है, गियर्स भी स्मूथली शिफ्ट होते हैं और सबसे बेस्ट बात कि इसमें 300 सीसी का पैरेलल ट्विन इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 38.88 bhp का एंड 26.1 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करती है ये bike. इसके अंदर छह गियर्स है और इसका माइलेज आप लोगों को 22 से लेके 26 kmpl के बीच में मिल जाएगा। सीट हाइट लो है जिसे शॉर्टर राइडर भी आराम से इसको चला सकते हैं और सीटिंग कंफर्ट एकदम से बेस्ट है इन द क्लास. तो guys that's it from my side. अगर आप लोगों को ये video पसंद आ रहेगा तो please do like and subscribe to our channel. अगर आप लोगों को कोई भी डाउट रहेगा किसी भी bike से रिगार्डिंग तो आप लोग नीचे comment कर सकते हो, मैं आप लोगों को अपना हेल्प करने का बेस्ट ट्राई करूंगा। Thank you so much guys for watching, bye bye and congratulation for your new bike.